आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। इस वीडियो में मैं वाक या ध्वनि के बारे में बताऊंगा। यह जानकारी अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके जानने के बाद ही वेद, तंत्र तथा शास्त्रों, अन्य शास्त्रों के महत्व को समझा जा सकता है। तो वाक को समझने के लिए यह समझना पड़ेगा कि जो शिव हैं और जो शक्ति हैं, इनमें दोनों में चार चार एलिमेंट्स होते हैं, तत्व होते हैं। वो शिव के एक तत्व और शक्ति का एक तत्व, इस तरीके से मिलने से ही जो होता है वाक या ध्वनि का ओरिजिन होता है, यानी उत्पन्न होती है ध्वनि। अब जो शिव होते हैं उनका, उनको प्रकाश भी कहा जाता है, प्रकाश मतलब लाइट, और शक्ति उनको विमर्श कहा जाता है, विमर्श मतलब डिस्कशन। तो चार जो एलिमेंट्स हैं प्रकाश के यानी शिव के, वो हैं अंबिका, वामा, ज्येष्ठा और रौद्री। उसी तरह से चार तत्व जो विमर्श यानी शक्ति के हैं वो है शांता, इच्छा, ज्ञान और क्रिया। तो एक तत्व शिव का और एक तत्व शक्ति का, इस तरह से समझ के, समझने से, इन दोनों के मिलने से ही ध्वनि का विकास होता है। अब ये जो ध्वनि है ये सारे के सारे ओरिजिन होता है बिंदु से। बिंदु के बारे में मैंने पहले वीडियो में किसी में बताया हुआ है, उसको आप लोग सुन लीजिएगा। तो चार प्रकार के साउंड जो हैं और शब्द जो कि इस बिंदु से उत्पन्न होते हैं, जिनको कि हम वाक कहते हैं और उनके प्रकार के हैं। पहला है जो सर्वप्रथम ध्वनि और वाक जो उत्पन्न होती है वो है, उसको कहते हैं परा या सुषुम सूक्ष्म या परा वाक या पराहंता। इसको परनाद भी कहते हैं। इसीलिए जो बिंदु होता है उसका भी नाम परनाद होता है। परनाद से ही ये परनाद इज बियॉन्ड सृष्टि क्रिएशन। परनाद से मतलब जो संसार जो बना है परनाद उसके पहले होता है, ऐसा समझिए। अब जब साम्यावस्था आती है, जिसको इक्विलिब्रियम स्टेज कहते हैं, अंबिका और शांता की। अब अंबिका जो है वो एलिमेंट है शिव जी का और शांता है शक्ति का। इनकी साम्यावस्था से इस परा का विकास होता है। इसको जो है, इस ध्वनि को परा मातृका भी कहते हैं। इस स्थिति में क्या होता है, संसार जो होता है बीज रूप में रहता है और उसमें छत्तीस तत्व होते हैं। इसके बाद दूसरा प्रकार है वाक का, वह है पश्यंती।
ये इसको अक्षर बिंदु भी कहते हैं। दूसरा नाम है इसका मयूरांडर सवत। ये जो होता है इसमें साम्यावस्था में वामा और इच्छा शक्ति रहती है। वामा हुई शिव जी की, हाँ वामा शिव जी की हुई और इच्छा शक्ति जो है वो शक्ति की हुई। तीसरी जो वाक है, ध्वनि है, उसमें जो होता है शिव जी की ज्येष्ठा शक्ति और शक्ति की ज्ञान शक्ति, इनका जो है साम्यावस्था रहती है, उसको मध्यमा वाक कहते हैं। ये तीसरा हुआ। चौथा यानी अंतिम जो है ध्वनि या वाक, उसको वैखरी कहते हैं, जो कि हम लोग बोलते हैं। इस समय जो हम लोग बात कर रहे हैं, ये हमारी जो स्पीकिंग है या, या सुन रहे हैं, ये शब्द है, इनको वैखरी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि शिव जी की रौद्री शक्ति और शक्ति की क्रिया शक्ति का साम्यावस्था रहती है। इस वैखरी से ही संसार का अधिकतर निर्माण हुआ है। अब ये जो चारों शक्तियां हैं, यानी पहली शक्ति परा, दूसरी पश्यंती, तीसरी मध्यमा, चौथा वैखरी, इन चारों शक्तियों से एक त्रिकोण यानी ट्रायंगल, जिसको मूल त्रिकोण कहते हैं, वो बनता है। इस मूल त्रिकोण को महायोनि भी कहते हैं। इसके बारे में मैं आपको आगे किसी वीडियो में बताऊंगा। अब ये महात्रिकोण या मूल त्रिकोण या महायोनि, ये जो है अपने जिन्होंने भी जो भी यंत्र वगैरह का जिनको थोड़ा सा ज्ञान हो या समझ हो या देखा हो, उसमें आपने देखे होंगे ट्रायंगल बने रहते हैं। उसी में से ही जो मूल वाला जो होता है, सबसे अंदर में जो ट्रायंगल होता है, उसमें उसी को मूल त्रिकोण कहते हैं, महायोनि। इसका भी बहुत बड़ा भारी रहस्य है और इसको जाने के जाने बिना तंत्र को आगे की तरफ में थोड़ा समझा नहीं जा सकता है। तो ये जो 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 ध्वनि के बारे में मैंने बताया, इस ध्वनि के बारे में पूरा दिमाग में हमेशा बैठा रहना चाहिए। आगे के जितने भी टॉपिक आएंगे, जैसे ज्ञान का आएगा कि ज्ञान के क्या-क्या स्तर होते हैं, वो सारे के सारे इन ध्वनियों से बनते चले जाते हैं कि वेद की उत्पत्ति कहाँ से हो रही है, तंत्र की उत्पत्ति कहाँ से हो रही है, इन्हीं साउंड से ही हो रही है कहीं ना कहीं से। तो किस स्तर पर हो रही है, इसकी जानकारी आगे की वीडियो में बताऊंगा। तो ये चारों नाम हमेशा इनका कॉन्सेप्ट शुरू से ही क्लियर होना चाहिए, वेद को समझने के लिए भी, तंत्र को समझने के लिए भी। आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।